भैया भैया मैं ना मेहनत तो बहुत कर रहा हूँ, अपना हंड्रेड परसेंट भी दे रहा हूँ, पर consistency नहीं आती। मतलब कि एक दिन में मैं दस बारह घंटे पढ़ लेता हूँ, फिर दूसरे दिन दो तीन घंटे ही पढ़ पाता हूँ, और ऐसा ना रिपीटेड मोड पे होता है। और जो भी वीडियो देखता हूँ वो यही बोलते हैं कि तुमको consistency बनानी पड़ेगी, consistency बनानी पड़ेगी, दस बारह घंटे पढ़ाई करनी पड़ेगी, तभी जाके तुम एग्जाम में पास होगे। तो ऐसे तो मेरे को लग रहा है शायद मैं पास नहीं हो पाऊंगा, पता नहीं क्या होगा मेरा यार। मैंने ये चूज तो कर लिया पर पार कैसे लगूंगा पता नहीं। रुको यार, जस्ट पहले तो अपने माइंड से ये सारे बर्डन्स और ये जो पुराने मिथ्स है ना कि भाई तुमको दस बारह घंटे रोज पढ़ाई करनी पड़ेगी, बिल्कुल भी मिस नहीं करना है तो ही पास हो पाओगे। देखो consistency is very important, but उसका एक नंबर ऑफ आवर्स का कैप लगाओगे कि इतने घंटे पढ़ोगे तो इतने नंबर आएंगे, या फिर इतने घंटे पढ़ लिया तो पास हमेशा हो जाओगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आज मैं तुमको ना ऐसी टोटल पांच टिप्स बताने वाला हूं जिससे तुमको अपनी पढ़ाई में consistency लाने में मदद मिलेगी। और लास्ट वाली टिप तो बहुत इंपॉर्टेंट है, और तुम बोलोगे कि यार ये तो माइंड ब्लो कर गई, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। कोशिश करो कि यार हम ये सारे पॉइंट्स नोट डाउन कर लें और सबसे इंपॉर्टेंट है उसको IMPLEMENT करें। तो do like the video and subscribe to this channel because ऐसे मजेदार से वीडियोस मैं तुम्हारे लिए अब लाता रहूंगा। सबसे पहला ये है कि तुमको एक स्लॉट के हिसाब से अपनी पढ़ाई करनी पड़ेगी कि यार अगर मैंने पांच स्लॉट बना लिए हैं दो घंटे ईच के, तो जब तक वो दो घंटा पूरा नहीं हो जाता मैं अपनी सीट नहीं छोड़ूंगा। शुरू में बहुत दिक्कतें आएंगी, ऐसा लगेगा कि नहीं हो पा रहा है मुझसे यार, दो घंटे एक साथ एक जगह एक बार में बैठ के पढ़ाई करना मुझसे ना हो पाएगा, ये मेरे हाथ का काम नहीं है। पर जैसे जैसे उसको बिल्डअप करते जाओगे ना, उस स्लॉट में अपना हंड्रेड परसेंट दोगे ना, तो तुम बीस इक्कीस दिन बाद खुद में चेंज दिखोगे कि हाँ यार चलो मुझे दो घंटे पढ़ाई करनी है, उसके बाद मैं दस मिनट का ब्रेक लूंगा, पंद्रह मिनट का ब्रेक लूंगा, और ये मेरा टाइम टेबल रहेगा। तो स्लॉट आज से बनाओ और उस पर कंसिस्टेंटली वर्क करते जाओ। ज्यादा सब्जेक्ट एक ही दिन में मत करो कोशिश, वरना रायता हो जाएगा, घोटाला हो जाएगा और मजा बिल्कुल भी नहीं आएगा। दूसरा, खुद के दिमाग में ये हमेशा रखो कि अगर मैं मेहनत नहीं कर रहा हूं ना, तो कोई ना कोई मेरा दोस्त, कोई ना कोई मेरा कलीग और कोई मेरा CA एस्पिरेंट दूसरा जो है पढ़ाई कर रहा है अपने क्षेत्र से, वो मेहनत कर रहा होगा। और अगर वो मेहनत कर रहा है और मैं मेहनत नहीं कर रहा हूं तो पास कौन होगा? वो होगा, डेफिनेटली वही होगा। तो हमारे माइंड में ये रखो कि अगर मैं अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे रहा हूं तो कोई हंड्रेड परसेंट जरूर दे रहा होगा, क्योंकि उसको पास करना है, मेरे को पास नहीं करना, उसको रैंक लाना है, मेरे को नहीं लाना, उसको एक बार में अटेम्प्ट में CA बनना है, मेरे को नहीं बनना। तो ये अपने माइंड में हमेशा रखो कि यार कोई दूसरा मेहनत कर रहा है, मेरे को भी मेहनत करनी है अपने खुद के गोल के लिए, क्योंकि ये मैंने खुद ने चूज किया है। समझ में आ रही है? तीसरा है, जिस ये फोन से तुम वीडियो देख रहे हो ना, जिस लैपटॉप से वीडियो देख रहे हो ना, जो सोशल मीडिया यूज करके तुम ये वीडियो देख रहे हो ना, कहीं ना कहीं हो सकता है कि तुमको यही प्रॉब्लम दे रहा हो अपनी consistency बरकरार रखने में। तो उसका टाइम टेबल बनाना, और मैंने इस पर स्पेसिफिकली वीडियोस डाल रखी है, मैं उसका कोशिश करूंगा लिंक भी दे दूं कि यार भाई मुझे अपना consistency बरकरार रखना है तो सोशल मीडिया से थोड़ी सी दूरियां बनानी रहेगी। मैंने बताया कि यार मैं नोकिया के फोन पर स्विच हो गया था, जो जियो का फोन था सॉरी, उस पर शिफ्ट हो गया था। मैंने चार पांच महीने जो स्मार्टफोन था उसको मैंने अपनी फैमिली के इसमें यूज किया और मैंने यूज नहीं किया, because मेरे को पता था कि यार अगर मैंने हंड्रेड परसेंट अभी देना है मेरे को तो ये फोन मुझे त्यागना पड़ेगा, ये कीपैड पर मेरे को आना पड़ेगा और उन्हीं दोस्तों से मुझे कनेक्शन बरकरार रखना पड़ेगा जो कि मुझे मोटिवेट करे। अभी होता क्या है, अपने दोस्त को मैं फोन करूँ कि भाई क्या चल रहा है तेरा, कैसी पढ़ाई चल रही है, तो वो कहेगा मेरी भी नहीं चल रही यार, कैसे सिलेबस कंप्लीट होगा। तो जब नेगेटिव नेगेटिव मिलते हैं तो कैसे पॉजिटिव रिजल्ट आएगा। ये कोशिश करनी पड़ेगी कि अगर तुम कभी नेगेटिव चीजें बोल रहे हो कि यार आज पढ़ाई नहीं हो पाई, तो तुम्हारा दोस्त तुमको मोटिवेट करे, या फिर अगर वो नेगेटिव बोल रहा है तो तुम उसको मोटिवेट करो कि नहीं भाई आज नहीं हुआ कल जरूर करेंगे, या फिर ये चीजें कर और हम रिचार्ज होकर वापस अपने गोल पर फोकस होंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट है तीसरा कि यार मेरे को मोबाइल से दूरी बनानी पड़ेगी, मुझे सोशल मीडिया से अपनी दूरियां बनानी पड़ेगी, तभी मैं अपने गोल पर वापस आ सकूंगा। फोर्थ है, छोटे छोटे बूंदों से सागर बनता है। भाई पहले दिन चीजें नहीं होगी सही, एक घंटे से शुरू करो, उसको बढ़ाओ, तीन घंटे पर लाओ, तीन घंटे से पांच घंटे पर जाओ, धीरे धीरे बढ़ाओ। एक साथ भिड़ोगे कि नहीं यार मैं तो आज ही इतना कर दूंगा तो वो नहीं होने वाला। धीरे धीरे consistency बढ़ती जाएगी, फ्लो में आओगे और डिस्ट्रैक्शंस कम होते जाएंगे, तभी तुमको हेल्प मिलेगी कि यार मैंने अपना गोल अचीव कर लिया। तो हमेशा याद रखो कि एक बार में मैं सारा खाना नहीं खा पाऊंगा, जितना हो सकेगा धीरे धीरे खाते रहूंगा और एक टाइम ऐसा आएगा कि नहीं यार बॉस बात बन रही है और मैं सफल हो रहा हूं अपने टारगेट्स में। और फिफ्थ जो मैंने कहा था सबसे इंपॉर्टेंट है भैया, प्रॉब्लम्स सबके साथ होने वाली है। तुमको ऐसा लगता है कि जो रैंकर है ना वो हर दिन पढ़ा होगा, उससे हमेशा consistency आई होगी, लेकिन ऐसा नहीं होता। तुम डीमोटिवेट जरूर फील करोगे कि यार आज के मेरे टारगेट्स अचीव नहीं हुए, बट अगर तुमने कल उठ के वापस उसी लगन से मेहनत से अपनी पढ़ाई जारी करी ना, वही कंटिन्यू करी ना, तो तुम्हारे ज्यादा चांसेस बनेंगे पॉजिटिव रिजल्ट लाने के। डीमोटिवेशन आएंगे, डाउन्स आएंगे और ऐसा लगेगा कि यार मैं consistency से अपनी पढ़ाई नहीं कर पा रहा, बट ये मेरी बात ध्यान में रखना कि भले तुम्हारा वो वाला दिन अच्छा ना जाए, अगले दिन तुमको एक वापस वॉरियर की तरह उठ के वापस मेहनत करनी है। और ये सारे जो मैंने बताया ना पॉइंटर्स, स्टेप्स, इसको लूप पे लगा के IMPLEMENT करोगे भाई साहब तो काम में आएगा। सुनने से कुछ नहीं होगा, करने से होगा, because करोगे तभी रिजल्ट निकलेगा। कितनी भी वीडियोस देख लो, कितना भी मोटिवेशन ले लो, लेकिन अंदर से अंदर से आवाज नहीं आएगी ना भाई कि नहीं यार तेरे को ही CA बनना है, इसके अलावा कौन बनेगा, तू ही तो है। वाई CA, उसका जो वाई CA ना तुम्हारा कि मुझे क्यों बनना है वो क्लियर होना चाहिए। तो consistency क्या है, आराम से पढ़ लोगे और आराम से इसको फोड़ डालोगे। तो चलो बढ़िया, वापस पढ़ाई पे लग जाओ। होप मैंने हेल्प करी होगी। तुम्हारा जो भी अटेम्प्ट अभी नेक्स्ट आ रहा है उस पर जी जान से अपना पूरा हंड्रेड परसेंट दे दो और बिल्कुल success हाथ लगेगी। Till then keep learning, keep growing and will see you in next video. Bye bye.